देश का आज आम Budget पेश हुआ है। निर्मला सीतारमन ने Budget पेश किया गया है, लेकिन जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष इस Budget से खासा नाराज हैं। बात करेंगे, हमारे साथ है Upendra Kushwaha. आपने ट्वीट किया है, कहा है कि विकसित राज्यों के लिए Budget ऐतिहासिक है, लेकिन Bihar के लिए निराशाजनक है।
हाँ, निश्चित रूप से जब हम विकसित राज्यों की नज़र से देखते हैं तो बहुत ही ऐतिहासिक Budget है। बहुत अच्छी अच्छी घोषणाएं वित्त मंत्री जी ने की है। स्वाभाविक रूप से उसका लाभ कुछ Bihar को भी मिलेगा, लेकिन सामान्य तौर पे देश के अन्य राज्यों को जो मिलेगा, Bihar का जो हिस्सा है Bihar को भी मिलेगा। तो इस दृष्टि से हमने प्रशंसा की है, लेकिन Bihar को उतना भर मिले उससे Bihar का काम अब नहीं चलने वाला। लगातार मुख्यमंत्री जी काम कर रहे हैं, Bihar का विकास भी बहुत हुआ है, हर सेक्टर में हुआ है, आ, लेकिन फिर भी हम विकसित राज्यों की श्रेणी तक नहीं पहुंच पाए और वहां तक पहुंचे इसके लिए Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए। यह मांग हम लोग निरंतर करते रहे हैं। इस बार हम उम्मीद करते थे कि Budget में इस मांग पर ध्यान दिया जाएगा और सकारात्मक निर्णय होगा, लेकिन हम Bihar की नज़र से जब देखते हैं विशेष राज्य के दर्जा पर कोई बात नहीं की गई, तो हम इस Budget को निराशाजनक मानते हैं, इसलिए हमने ऐसा कहा।
लगातार आप लोग विशेष राज्य की बात कर रहे हैं, इस बार भी इस Budget में कहीं भी Bihar को लेकर कहीं चर्चा नहीं गई। चुनाव जिन जिन राज्यों में उन राज्यों की चर्चा की गई, लेकिन Bihar से नहीं। आप डबल इंजन की सरकार है Bihar में, लगातार विपक्ष ये कह रहा है कि कहाँ है जेडीयू के लोग जो Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिला रहे थे।
देखिए, अब आरजेडी के लोग क्या सवाल कर रहे हैं उससे हमको कोई लेना देना नहीं।
सवाल पूछा जा रहा है आप लोगों से।
हमारा है कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिले, यह किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की मांग नहीं है, Bihar की जनता की मांग है। तमाम पॉलिटिकल पार्टी के लोगों ने समय समय पर इस मांग का समर्थन किया है। तो उस दृष्टि से हम Bihar की जनता की मांग के साथ खड़े हैं और इसलिए निरंतर हमने कोशिश की है कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिले, इस विषय पर केंद्र की सरकार का ध्यान आवे और जब तक नहीं होगा तब तक हम लोग इस कोशिश को जारी रखेंगे।
ट्विटर पे भी लगातार कैंपेन चल रहा है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी तक उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं।
नहीं नहीं, अब इसलिए हमने कहा कि Budget निराशाजनक है, लेकिन आगे आने वाले दिनों में हम अपना प्रयास जारी रखेंगे।
एक सवाल और है, लगातार विपक्ष का ये कहना है कि आखिरकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार स्टैंड क्यों नहीं ले पा रहे हैं? अगर मुद्दे सेम है तो वो स्टैंड क्यों नहीं ले पा रहे हैं?
अभी कोई पॉलिटिकल इशू नहीं है, Budget आर्थिक विषय है, विकास से रिलेटेड है। अब इसको राजनीतिक बहस में उलझा करके इतनी बड़ी मांग को आ, हमको नहीं लगता है कि कोई उचित होगा उसको उस तरह से डाइल्यूट कर देना।
तो ये थे हमारे साथ पार्लियामेंट्री बोर्ड, जेडीयू के पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha, जिन्होंने हमारे तमाम सवालों के जवाब दिए। जुड़े रहिएगा Live Bihar के साथ, इससे जुड़ी तमाम खबरें Live Bihar देते रहेगा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।